जिद करना सीखो, जो लिखा नहीं है मुकद्दर में ना, उसे हासिल करना सीखो। और जिस दिन आप ये करने लगेंगे और जिस दिन आपको हासिल हो जाएगा ना, उस दिन सबसे मजा आने वाला है आपके जिंदगी में। अब आप बोलेंगे भैया जो किस्मत में नहीं है वो हमें कैसे मिल सकता है? एक बात सोचिए, आप सभी नॉर्मल होकर अगर किस्मत में नहीं है तो आप बस बैठे रहो और इस, अ, उम्मीद पर कि जो किस्मत में है वो भैया मिलेगा। अब देखो आपको क्या-क्या मिलता है। लेकिन अगर आप दूसरे तरीके सोचोगे कि नहीं किस्मत में होगा नहीं होगा पता नहीं, मेहनत करते हैं, देखते हैं मेहनत के बलबूते पर उस चीज को हासिल कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं, इतना टैलेंट हमारे अंदर है कि नहीं है। जब इस तरीके से सोचने लगेंगे तब आपको एक चीज नजर आएगा कि जिद रखने से ना वो हर एक चीज मिल सकता है जिसके बारे में हम सभी सोच सकते हैं। क्लास को स्टार्ट करूंगा और बोलूंगा चैनल के ऊपर जो भी नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन के बेल को दबा दीजिएगा ताकि हर एक क्लास का अपडेट आप सभी को मिलता रहे। और इस क्लास का पूरा PDF आपको SUCCESS KEY98.in पर मिल जाएगा। और एक बात, कल इंडेक्स का क्लास हुआ था आप सभी का रात को 8 बजे स्टैटिक जीके, आज आपका फोर्थ पार्ट क्लास है स्टैटिक जीके का चौथा क्लास। कल का PDF आप सभी को आज मिल जाएगा, इसीलिए मैं बोल रहा हूं टेलीग्राम पर आप सभी जुड़ जाइएगा, जहां पर मैं टेलीग्राम का, टेलीग्राम पर जो है PDF का लिंक शेयर कर दूंगा, तो वहां से आप सभी जो है वो डाउनलोड कर लीजिएगा। और संडे को, संडे को जितने भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ रहे हैं वो सारे क्वेश्चन जो है वो अपलोड कर दिया जाएगा शाम को 6 बजे सीजीएल का। सीजीएल का जितना भी जीके का क्वेश्चन आएगा, 1000 1200 जो भी क्वेश्चन है वो एक वीडियो में अपलोड कर दिया जाएगा, डाउनलोड कर कर रख लेना आप सभी, ठीक है। शाम को 6 बजे टाइमिंग याद रखिएगा। और आप सभी हमारे एप्लीकेशन को डाउनलोड कर कर SUCCESS KEY98 को आप वहां पर किसी भी एग्जाम का मॉक टेस्ट दे सकते हैं, ताकि आप जो है एग्जाम से पहले अपने आप को जज कर पाओ कि आप स्कोर कर कितना पा रहे हैं। और मैं बार-बार बोलता हूं हमेशा की तरह कि 349 वाला पैकेज लेकर एग्जाम देना, क्योंकि वहां पर जितने भी टेस्ट है, बैंक, रेलवे, एसएससी, हर एक एग्जाम का टेस्ट आपको मिल जाएगा 349 में, वो भी एक साल के वैलिडिटी के साथ। प्लस एक साल तक जो जो एग्जाम होने वाला है उसका हर एग्जाम का 20-25 सेट आपको दिया जाएगा। और आज कवर करने वाले हैं हम सभी 5 मार्च के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट के साथ। तो देखते हैं आज का पहला प्रश्न जो है वो हमारे सामने क्या निकल कर आ रहा है। और आज का जो पहला क्वेश्चन है वह यह है, तमिलनाडु और कर्नाटका की सरकार ने दोनों ने मिलकर जयललिता की जयंती को किस दिन के रूप में मनाने का फैसला किया है? आप सभी को पता है ना, अम्मा बोलते थे साउथ में बहुत बड़ा नाम जयललिता का, तो उनकी जयंती को ना किस दिन के रूप में मनाने का फैसला किया गया है तमिलनाडु और कर्नाटका के राज्य सरकार के द्वारा। तो ये दोनों राज्य मिलकर जो है जयललिता की जयंती को जो है वो मनाएगी राज्य महिला बाल संरक्षण दिवस के रूप में। और एक बात, डेट भी आप सभी याद रखना, 24 फरवरी को जो है ये मनाया जाएगा। कब? 24 फरवरी, ठीक है ना। State women children protection day 24 February celebrate किया जाएगा तमिलनाडु और कर्नाटका में जयललिता की जयंती के दिन। अगला प्रश्न हमारे सामने है, किस राज्य सरकार ने उलेमाओं को दो पहिया वाहन खरीदने के लिए 50% सब्सिडी की घोषणा की है और उनकी पेंशन को दोगुना कर दी है? वर्तमान में उनको जो पेंशन मिलता है वो 1500 मिलता है, अब कितना मिलेगा? 3000। और अगर आपको दो चक्का यानी बाइक स्कूटी लेना है तो आपको 50% का जो है वो सब्सिडी भी दिया जाएगा या फिर इसके रूप में 25,000 रुपए दिए जाएंगे। ठीक है, अब आपके माइंड में एक क्वेश्चन आ रहा होगा, भैया ये उलमावा है क्या? जो भी इस्लाम के सलाहकार है, जो भी जानकार है, ठीक है, उनकी बात कर रहा है। जो भी इस्लाम के सलाहकार है, जो भी जानकार है उनको, और ऐसा करने वाला कौन सा राज्य सरकार है? तो तमिलनाडु, ऑप्शन नंबर डी। और तमिलनाडु के सीएम कौन है? इडापडी के पलनीस्वामी, राज्यपाल बनवारी लाल पुरोहित, और कैपिटल तो वो है आपका चेन्नई। अगला प्रश्न हमारे सामने है, उत्तर प्रदेश राज्य सरकार ने गौतम बुद्ध नगर में जेवर हवाई अड्डा के विकास के लिए कितने करोड़ की अनुमति दी है? अब आपके एग्जाम में अगर मान लो यही क्वेश्चन बन जाता है, जेवर हवाई अड्डे का उद्घाटन कहां पर किया गया है या कहां पर खोला जा रहा है, तो आप बोलेंगे उत्तर प्रदेश। और इस हवाई अड्डे के लिए जो है वो 2000 करोड़ रुपए की अनुमति जो है वो उत्तर प्रदेश राज्य सरकार के द्वारा दी गई है। और एक बात, ये कहां पर खोला जाएगा? तो उत्तर प्रदेश के गौतम बुद्ध नगर में। और 2023 तक जो है ये हवाई अड्डा चालू हो जाएगा। कब तक? 2023 तक, डेट भी याद रखना। और उत्तर प्रदेश के कैपिटल क्या है? तो लखनऊ। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और कैप गवर्नर आपका आनंदीबेन पटेल, राज्यपाल।
अगले क्वेश्चन से पढ़ने से पहले बोलूंगा एक लाइक कर देना अगर वीडियो पसंद आता है तो आप सभी का। आज के लाइक का टारगेट रखते हैं, एक बार देखते हैं पूरा होता है कि नहीं। 2000 लाइक इस वीडियो में अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, किस राज्य की सरकार ने रियायत दर पर भोजन उपलब्ध कराने के लिए अटल किसान मजदूर कैंटीन खोलने का निर्णय किया गया है? यह भी क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है। अब ये क्वेश्चन क्या है मैं आपको समझा दूं। अटल किसान मजदूर मजदूर कैंटीन ये खोला जाएगा मजदूर के लिए, जो भी वहां के मजदूर हैं, कहां के? हरियाणा के। इस कैंटीन के तहत जो है वहां के मजदूर को जो है वो दस रुपए में खाना जो है वो भरपेट खिलाया जाएगा, ठीक है। और ये योजना किसके द्वारा खोला गया है? हरियाणा राज्य सरकार के द्वारा। हरियाणा के सीएम मनोहर लाल खट्टर, राज्यपाल सत्यदेव नारायण आर्या, और कैपिटल क्या है वहां का? तो वो है आपका चंडीगढ़, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, दो दिवसीय पहली बार भारत बंगाल पर्यटन उत्सव महोत्सव किस शहर में आयोजित किया जा रहा है? The two day first ever Bharat Bengal Bangla पर्यटन उत्सव, ठीक है, tourism festival is be organised in which city, ये आपको बताना है। और ये किया गया है आपका त्रिपुरा में, ऑप्शन नंबर आपका डी। और त्रिपुरा के सीएम सभी को पता है बिप्लब कुमार देव, राज्यपाल कप्तान सिंह सोलंकी, और कैपिटल क्या है तो वो है आपका अगरतला। इसको आप नोट कर लेना। यहां पर गवर्नर जो है ना वो गलती है, यहां पर गवर्नर पुराना वाला है, नया वाला क्या नाम है? यहां पर डाटा पुराना वाला है, तो आपका जो नया गवर्नर है उनका नाम क्या है? तो आप बोलेंगे भैया जो नया गवर्नर बना है ये पहले थे, अभी आपके हैं रमेश बैस, ठीक है। क्या है मैं यहां पर लिख दे रहा हूं, क्या नाम है आपका उनका, आ, उनका जो नाम है मैं यहां पर लिख दे रहा हूं रमेश बैस। इसको थोड़ा सा मैं बड़ा कर दे रहा हूं ताकि आप क्लियर देख पाओ, ठीक है। क्या नाम है? रमेश बैस जो है वो गवर्नर है आपके कहां के? त्रिपुरा के। ये आप नोट कर लेना। यहां पर कप्तान सिंह सोलंकी जो है इसके पहले थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारे सामने है, ये क्वेश्चन भी आप सभी का काफी इंपॉर्टेंट है। आप सभी को पता है कश्मीर बंद था ना, क्षेत्र के बंद के दौरान चुनाव, चुनौतीपूर्ण कश्मीर को कवर करने के लिए के एफ पी के केट वेब पुरस्कार किसने जीता है? जब कश्मीर को बंद किया गया था 370 आर्टिकल के बाद, उस चुनौतीपूर्ण माहौल में पूरे कश्मीर को अच्छे से कवर करने के लिए, यानी ये जो जर्नलिस्ट हैं, ठीक है, उनको एक अवार्ड दिया गया है आपका कौन सा? A F P Kate Webb prize, और ये अवार्ड दिया गया है आपका अहमद खान को, ऑप्शन नंबर आपका डी। यानी उस समय इतना कंडीशन खराब था कश्मीर का, पूरा बंद था, उसके बावजूद इन्होंने जर्नलिज्म का फर्ज अच्छे से निभाया और पूरे कश्मीर को अच्छे से कवर किया, उनको इसलिए अवार्ड दिया गया। नाम क्या है? अमर खान। अगला प्रश्न हमारे सामने है, North East Sustainable Development Goals Conclave 2020 का आयोजन जो है वो 24 से 26 फरवरी तक किस शहर में होगा? North East Sustainable Development Goals Conclave 2020 का आयोजन जो होने वाला है वो होने वाला है असम का गुवाहाटी में, ऑप्शन नंबर आपका डी। और एक बात, असम का राजधानी क्या है? दिसपुर। असम के सीएम सर्बानंद सोनोवाल और राज्यपाल तो वो है आपके जगदीश मुखी। अगला क्वेश्चन हमारे सामने है, भारत ने स्थिरता सूचांक पर कितना रैंक हासिल की है जो प्रति व्यक्ति कार्बन उत्सर्जन और स्वास्थ्य जीवन जीने के लिए बच्चों की क्षमता को मापता है? तो इंडिया का रैंक कितना है? 77 और टॉप पर नॉर्वे शीर्ष पर। और एक बात, कल रात को स्टैटिक जीके वाले क्लास में 8 बजे मैंने आप सभी को क्या करवाया है? इंडेक्स के ऊपर क्लास। तो रिक्वेस्ट कर रहा हूं आप सभी से, कृपया कर करना क्लास देख लेना, क्योंकि वो टॉपिक ऐसा है जिससे हर एक एग्जाम में क्वेश्चन बनेगा। सीजीएल में 2 क्वेश्चन बना है उसी क्लास से, और मैं देख रहा था वहां पर एक क्वेश्चन आपको गलत पढ़ाया गया है। वहां पर हंगर इंडेक्स में ना इंडिया का रैंक मैंने 103 बोला था, वो रैंक 102 है, उसको मैं अपडेट कर लीजिएगा। हालांकि वो करेक्शन मैं PDF में कर दिया हूं, तो आज आपको 1 बजे के बाद PDF जो है वो आपको मिल जाएगा। टेलीग्राम पर लिंक दे दूंगा और उस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाउनलोड का लिंक डाल दूंगा, तो डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है ना। PDF में वो मैंने करेक्शन कर दिया है। और एक बात, आज का आपका पहला प्रश्न यहीं से निकल कर आ रहा है, आप सभी को कमेंट कर कर यह बताना है कि नॉर्वे का प्रधानमंत्री का नाम क्या है, नॉर्वे का मुद्रा क्या है और नॉर्वे का राजधानी क्या है। ये तीन चीज आपको नॉर्वे के बारे में कमेंट कर कर बताना है। यह आपका आज का पहला प्रश्न है, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, भारत जो है वो चाइना के वुहान शहर में कौन सा विमान भेजेगा ताकि भारतीयों, जितने भी भारतीय वहां फंसे हैं ना, उनको निकाला जा सके और कोरोना वायरस चीन को मेडिकल सप्लाई दी जा सके। तो कौन सा विमान जाएगा? यहां पर आप जो देख रहे हैं विमान ना मिलिट्री का, इसका नाम क्या है? सी सत्रह। याद रखना, क्वेश्चन बहुत ट्रेंडिंग है, टॉपिक है, तो एग्जाम में क्वेश्चन पूछ सकता है। विमान का नाम क्या है? सी सत्रह। अगला क्वेश्चन हमारे सामने है, किस भारतीय पहलवान को ईएसपीएन के ईएसपीएन के emerging sports person of the year पुरस्कार से प्राप्त किया है? किसको नवाजा गया है? ईएसपीएन के emerging Sports person of the year के टैग से कौन से रेसलर को? तो उनका नाम है आपका, फोटो में ही आप देखकर पहचान गए होंगे भैया ये दीपक पुनिया है, जो आज के डेट में इनका नाम सभी जानता है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, ईएसपीएन द्वारा प्रस्तुत और differently abled athletes person of the year award किसने जीता है? और ये जीता है आपका मानसी जोशी, ऑप्शन नंबर आपका अगेन डी। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, कौन है ये? क्रिकेट आप देखते होंगे ना, प्रज्ञान ओझा, बाएं हाथ के लेग स्पिनर, उन्होंने रिटायरमेंट की घोषणा कर दी है। वो किस खेल से जुड़े हुए हैं? तो क्रिकेट, ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन हमारे सामने है, केंद्रीय वैज्ञानिक उपकरण संगठन यानी CSIO, central scientific instrument organisation Chandigarh ने दृष्टि के रूप से दृष्टिबाधित पहुंच पाठ की सहायता के लिए कौन सा एक नामक एक उपकरण विकसित किया है? अब क्वेश्चन क्या है, क्या है मैं आपको समझा दे रहा हूं। आज के डेट में एक रिपोर्ट के अनुसार भारत में सैतालीस लोग लाख, सैतालीस लाख लोग ऐसे हैं जो देख नहीं सकते। इंडिया में की बात कर रहा हूं, 4.7 मिलियन यानी कि सैतालीस लाख, उनके लिए एक उपकरण बनाया गया है जिसके सहायता से ना जो भी लिखा हुआ है वह जो है वो स्पीच के सहायता से वो सुन सकते हैं। यानी अगर आपके कुछ कॉपी में कुछ लिखा हुआ है तो उस उपकरण के सहायता से वो देख तो नहीं सकते, पढ़ तो नहीं सकते, लेकिन उस चीज को वो कन्वर्ट कर कर बदल सक, बदल कर सुन सकते हैं। तो कौन से उपकरण के सहायता से? तो उसका नाम है आपका दिव्यानंद, ऑप्शन नंबर आपका सी। ठीक है, अगला क्वेश्चन हमारे सामने है, गल्फ फूड 2020 का 25वां संस्करण 16 से 20 फरवरी तक किस देश में आयोजित किया जा रहा है? और ये किया जा रहा है आपका दुबई में। दुबई कहां पड़ता है? तो वो पड़ता है आपका यूएई में। ठीक है, याद रखिएगा। और यूएई का करेंसी क्या है? तो दिरहम, कैपिटल अबू धाबी, और राष्ट्रपति कौन है? खलीफा बिन जयाद अल नहयान। आज को आज का क्लास थोड़ा लंबा हो रहा है क्योंकि question cut to cut clear करवाना है और क्वेश्चन थोड़े ज्यादा हैं आज के। अगला क्वेश्चन हमारे सामने है, किस प्रसिद्ध खिलाड़ी ने अपनी लगातार तीसरी ईएसपीएन महिला sports person of the year का पुरस्कार जीता है? कौन है ये? सभी जानते हैं भैया, पीवी सिंधु, ऑप्शन नंबर आपका डी। तो ये हुआ आपका आज का क्लास और ये का पूरा PDF आपको टेलीग्राम पर शेयर कर दिया गया है, तो वहां से आप सभी जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। सो मेरे जितने भी भाई बहन देख रहे हैं सभी को बहुत बहुत गुड मॉर्निंग, आपका दिन बहुत अच्छा हो। और संडे शाम छह बजे सारा क्वेश्चन सीजीएल का आया हुआ आपको करवा दूंगा, PDF download कर लेना। सो मेरे जितने भी भाई बहन हैं सभी को बहुत बहुत गुड मॉर्निंग, आपका दिन बहुत अच्छा हो और अपने साथ साथ अपने मम्मी और पापा दोनों का ही ख्याल रखिएगा। और क्लास अच्छा लगा होगा तो वीडियो आ, बंद करने से पहले एक लाइक करते हुए जाइएगा, ठीक है ना। चलिए।